हेलो जी राम राम जी कैसे हैं आप सब आशा करते हैं आप सब भी ठीक होंगे तो आज है 29 दिसंबर दिन है मंगलवार का और यहां पर मोर्निंग रोटीन हमारा सुरू हो चुका है सुबह की दिन चरिया और अभी लाइट आई है तो सबसे पहले मैं जो है यह दही नहीं है हम लोगोंने और फिर मैं बनाऊंगी सबजी और रोटी बाद में दुपैर के लंच के लिए तो चलिए पाणी करम मैंने रख लिया है और दई निकाल देते हैं जो कोई दई खाएगा वो दई खालेगा थोड़ी सी दे तो निकालने पड़ती है क्योंकि चिंकी की जो है फेवरेट है और सबसे पहले मैं यह दही लगाऊंगी तो चलिए दही लगाना इस्टार्ट करते हैं और यह बिलो लेते हैं पिल निकालेगे इसमें से मक्कन और सर्दी की वजए से यह वाला टोकर जो है जिसमें हम दूद्र रखते हैं आमेंसा सेव्टी के साथ में इसे अंदर ही रखना पड़ता है हूँ इसके इसमें हमने बोरा डालक है उपर से कोई भी कपड़ा कवर कर देते हैं और गुड़्डू है कैमरमेन तो बोल रही है मुझम 요즘 ठोड़ी सी दही निकाल देती हूँ मैं ने तुनैंसा शौंकर जादřे लें और यह मक्ठम मैंने on separate मatсти लियो और इसमें गरम पानी की जुरत है, सर्दियो तो गरम पानी से ही मक्खन आता है, तो इसमें गरम पानी से डाल दिया है, और अब लगा देते हैं रही, और फिर खाएंगे फ्रेस एक्तम मक्खन दो, और देखे इसमें मैंने गरम पानी डाल दिया है अभी रही के लगा देते है तार और जब तक मैं पूजा करूँगी तब तक इसमें जो है मक्खन आ जाएगा और दही लगाने के बाद में अभी आ गई हूँ मैं यहाँ पर पूजा करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ की क्लेनिंग की और उसके बाद में पूजा पाट कर रही हूँ और एक लूटिया में जो है हम लोग पानी रख लेते हैं उसमें थोड़ी सी कुड़की डली रख लेते हैं और इसके बाद में देखिए दीपक लगाने के बाद में दूबती लगाने के बाद में मैं पढ़ती हूँ शिवचालिचा जिसमें मुझे थोड़ा सा टाइम लगत सब पर अपनी करपद रष्टी ऐसे ही बनाई रखेगा मातरानी मैं तो यही कामना करती हूँ मातरानी से प्रातना करती हूँ कि हमारी पूरी फैमली पर यह चो छोटी सी फैमली है इस पर अपनी करपद रष्टी बनाई रखेगा तो अभी मैंने तुलसी क्यारी में जो है प मक्की रोटी चटनी के साथ में या मठा के साथ में दही के साथ में खाना पसंद करते हैं तो उन सब को जो है उनकी फेवरेट अभी जो है चाई बहुत कम कर दी है पीनी कहीं लोगों जो है चाई बंद कर दी है जैसे कि मैंने बंद कर दी है और और से दश्या हमारे घर में च पानी और फ़र्टी साधी है चुक्त है चुक्त में तो हम लोगों का यह मकषण धही में अच्चे से बिलकर आता है तो अभी बन गई है फ्रेश वाली चाज एक दम और यह ज्यो फ्रेश चाज है वो नुकसान भी नहीं डेती है तो पृती ने नास्ता तैयार कर दिया है तो देखे यहाँ पर अभी तक 20 सारे कमरों में ऐसे ही पड़े हुए थे तो मैंने सोचा साथ की साथ जो है डस्टिंग, क्लीनिंग ये सब चीज करेंगे और ज़ाडू भी लगाते जाएंगे और इसके बाद में फिर मैं करूंगी पोचा, सबसे पहले चारो कमरों में ही सिं पोचा लगाना स्टार्ट कर दिया है और इसमें डाल दिया है फिनाईल, पानी में फिनाईल का पोचा लगाती हूँ, तो मक्ही मच्छर जो है घर में कम आते हैं और कम रहते हैं, तो डंडे वाले पोचे से फटा-फट से पोचा लग जाएगा, उसके बाद में मुझे खा करने हैं आज बच्चों को नहीं नहलाया था सुबह के टाइम में ज्यादा ठंडी थी तो मैंने सोचा आज कप्ड़े चेंज कर देते हैं ऐसे ही काम चल जाएगा और नंदनी की थोड़ी सी नोजी बैर रही है देखे हावा लगती है और ठंड का मोसम तो है बच्चों का ठं माने की तैयारी अभी मा जो है आलू का छिलका उतार रही है उधर दूसरी साइड में बैठी है माने बोला कि जब तक तुकड़ाई रखके छोक चांक डाल इसमें तब तक जो है मैं यह आलू भी तैयार करतूंगी तो जिस दिन से प्रिती ने जो है कोलिज अटेंड किया है उस दिन से काम का बड़न तो बढ़ी गया है दोनों नहीं तो करते रहते थे और मा जो है नंदनी के साथ पूरा दिन अपना बिताती थी और अब जो है मा को मेरी एल्प करनी पड़ती है देखे बच्चे भी है च जो है हमारी एक काली गाएं भी चली गई है तो हमारे पसू भी कम हो गए है उसकी वज़े से भी थोड़ा सा पसू की तरफ से भी हमें टैंसन फिरी हो गए दो पसू का चारा तो मैं भी आराम से कर सकती हूँ नहीं तो पूरा दिन उसके साथ में एक जने का चला जाता है ब भंडारे वाली सब्जी एकदम बहुत टेश्टी तो गुड़ो के पापा की फरमाईश थी कि मा आज आलू टमाटर बनाओ मा ने कहा कि कडाई में बनाना जैसे पूरी के साथ जो खाते हैं सब्जी वो वाली तो देखे अभी टमाटर फ्राई होने के बाद में मैंने इसमें और इसने मसाले ने जो है चारों तरफ से किनारों से तेल छोड़ दिया है और देखे कितनी अच्छी ग्रेवी हमारी बनकर तैयार है और ये फ्राई भी हो चुकी है और अब मैं जो है इसमें आलू का गोल डालूँगी आलू का गोल जो है माने तयार करके मुझे दे दिया है तो आलू मैंने डाल दिया इसमें थोड़ा सा डालेंगे हम पानी और सारी चीजे माने तयार करके रख रखिया हैं आपर तो मैं मा का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ मा थैंक्यू आपने मेरी इतनी मदद की मा कहती है ये तो घर के काम है मैं ठली रह कई क्या करूँगी दंदनी को तो तेरे पिता जी ले रहे तो इस तरीके से ही मैंने इसमें अभी साथ की साधी मेथी के पत्ते और हरे धनिय की पत्ती भी डाल दी है जिससे सब्जी जो है टेस्टी बन जाए तो यहाँ पर देखे सब्जी हमारी पकर तयार है और मा दिखा रही आप सबको कि कैसी बनी है हमारी सब्जी मा जो है इसे अभी पतिली में निकाल लेगी वीडियो बना तेरी अब बना तो रहा देक लग तो रहा अब बाई यह तो स्टन्ट जो है मिश होगाई निकाल की देखे निकाल देखे निकाल निकाल इसाया इसाया जो है कैसे दिखाते हो स्टन्ट अची को मजए मजएदार गेम के साथ यह खोल दूँ बिट्टा हाथ दब जगश में हाथ दब जगश में इधर आ जाओ यह चुएंगा ट्रेप है अजो अच्छा चुएंगा जाला यह ट्रेप नहीं है यह हां और यह देखो यह जो है पापा कहना इसी का है तो सब को यह संबोधन इसका ऐसे रहता है बस हां चलो और यह इधर इसका सब्सक्राइब कर रहा है यह वाड़ा टेंप यह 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 और सेलिब्रेट कर रहा है से चीकू भी यह चीकू अले भाई तेरी बना लेंगे तेरी बना लेंगे ले रुक रुक के टक जाती है किस पर से चला रहे हो आप ऐसे चला रहा हूं और मैं कुझा कर रहे हैं कौन कर रहे हैं इसके स्टेंट देखको आज बैट के उपर से फिर उतर रहे हैं ओ बस चलो ठीक है बहुत हो गया अभी बहुत नहीं हुआ हो गया अब होने लग रहा भी बड़ा श्टंट हो लग रहा है बहुत बढ़ा श्टंट बढ़ा बहुत बढ़ा तो यह स्टन्ट है बाई कुछ तो तेरी यह हैं कि तरे स्टन्ट यह हैं अच्छा दिखा रहा हूं अच्छा स्टन्ट दिखा रहा हूं तो आज चल दिखा रहा तो बस होगे बहुत तो फ्रेंट्स आज आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अपने नेक्ट व्लोग के साथ में तब तक के लिए बाई बाई सबको मेरी राम राम